बट इस lecture में मैं आपको प्रॉपरली बताने वाला हूँ ए टू जेड rationalisation के बारे में और फिर उसके बाद हम इसके क्वेश्चंस करने वाले हैं। HII GUYS, कैसे हो आप सब। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त Eshaan Maheshwary और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल EM mathematics पर। तो आज के इस वीडियो lecture में हम class 9th CBSE maths के chapter 1 number system का lecture नंबर 23 लेकर आए हैं, जिसमें हम आपकी इस चैप्टर का बहुत ही बेहद इम्पॉर्टेंट टॉपिक rationalisingthedenominator के बारे में पढ़ने वाले हैं और कुछ 2 से 4 Basic Questions इसके ऊपर करने वाले हैं। तो शुरू करने से पहले जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप मेरे लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स जल्द से जल्द देख सकें। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि इस lecture के यानी number system 23 rationalisingthedenominator के जो PDF नोट्स हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। आप वहाँ पे जाएं, किसी भी चीज़ पर कभी भी आप उन लिंक द्वारा इन नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं और उन्हें यूटिलाइज़ कर सकते हैं। ये नोट्स में जो भी चीज़ मैं आज के lecture में आपको बताने वाला हूँ वो ए टू जेड मेंशन होगी। तो दैट्स ऑल। और कुछ बच्चों के पास एट प्रेजेंट maths की जो NCERT textbook है वो अवेलेबल नहीं है, तो वो maths की जो NCERT textbook है उसका PDF फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फिलहाल आज के lecture में आपको NCERT बुक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि जो भी बताना है मैं खुद बता दूंगा। You don't need any NCERT textbook, but what you need is a notebook and a pen and start making notes by giving the heading number system 23 rationalisingthedenominator. तो आपने
बहुत टीचर्स से, आई मीन आपने ट्यूशन सेंटर पे पढ़ा होगा ये चैप्टर, ये टॉपिक, आपने अपने स्कूल में पढ़ा होगा ये टॉपिक, तो आपने नोटिस किया होगा कि मोस्ट ऑफ द टीचर्स जो हैं वो सीधा क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है rationalisingthedenominator में वो बता देते हैं, बट वो ये नहीं बताते कि rationalising का क्या मतलब है, कब हम रैशनलाइज करते हैं किसी चीज़ को, rationalise the denominator of an expression को हम क्यों रैशनलाइज करते हैं, rationalisation का मतलब क्या है। ये सब छोटी-छोटी बातें जो अक्सर दिमाग में रहती हैं कि ये कोई भी टीचर अक्सर नहीं बताता है, सिर्फ रटा देता है कि इस तरीके से जो है आपने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं।
बट इस lecture में मैं आपको प्रॉपरली बताने वाला हूँ ए टू जेड rationalisation के बारे में और फिर उसके बाद हम इसके क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो मैं ये इंश्योर करूँगा कि आप rationalising के प्रोसेस को क्रैम ना करो, जबकि उसके प्रोसेस को आ, समझो और फिर पता लगाओ कि हम ऐसा क्यों करते हैं। So let's begin with rationalising the denominator. तो इसके लिए सबसे पहले हमारे दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि जो हमारी हेडिंग है rationalising, उसमें what do we mean by rationalisation, what do we mean by rationalisation. तो अब rationalisingthedenominator तो सबने नाम सुन लिया, बट उसमें क्या किसी ने, किसी के दिमाग में एक क्वेश्चन आया कि rationalising, rationalisation इस वर्ड का क्या मतलब है? तो जिस जिसके दिमाग में क्वेश्चन आया बहुत अच्छी बात है, आना चाहिए, और जिसके नहीं आया उसके दिमाग में क्यों नहीं आया, क्या वो रटना चाहते हैं? तो उनको भी समझ में आना चाहिए कि rationalisingthedenominator में जो rationalisation वर्ड है उसका क्या मतलब है। तो rationalisation का मतलब है to convert to a rational number. किसी इरैशनल नंबर को जब हम रैशनल नंबर में कन्वर्ट कर देते हैं तो उसे हम कहते हैं rationalisation. मैं फिर से बोल रहा हूँ, किसी इरैशनल नंबर को जब हम रैशनल नंबर में कन्वर्ट कर दें किसी भी तरीके से, वो हम बताएंगे कैसे, तो उसे हम कहेंगे rationalisation. फिर अब दूसरा क्वेश्चन दिमाग में सबके आना चाहिए कि when are we suppose to rationalise, कब रैशनलाइज करें हम, when are we suppose to rationalise. अब हमें कब पता चलेगा कि हमें rationalisation की ज़रूरत है?
When are we supposed to rationalise? तो इसका भी आंसर, अ, आपको मैं बताना चाहूँगा कि जब भी DENOMINATOR किसी भी एक्सप्रेशन का, when the denominator of an expression, when the denominator of an expression, पहले मैं चाहता हूँ कि आप ये लाइन लिख लो, उसके बाद मैं आपको समझाऊंगा। Of an expression contains a term with a square root और a, with a radical sign, with a square root और with a radical sign. Radical sign आप सबको पता है कौन सा होता है रेडिकल साइन। पिछले lecture, पिछले से पिछले lecture में हमने किया था, ये वाले साइन को हम रेडिकल साइन कहते हैं।
जब भी किसी एक्सप्रेशन का जो DENOMINATOR होता है, अगर वो, अ, या तो स्क्वायर रूट की फॉर्म में हो या वो रेडिकल साइन कंटेन करे, तब हमें उसको रैशनलाइज करना चाहिए। फॉर एग्जांपल मैं ले लूँ तो वन अपॉन रूट थ्री, अगर मैं कहूँ आप इसे सॉल्व करके दिखाओ तो क्या आप इसे सॉल्व कर लोगे? फॉर एग्जाम्पल मैं कहूँ वन अपॉन रूट टू, तो वन अपॉन रूट टू को आप लिखोगे one upon one point four one four dot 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 dot. अब इसको मैं कहूँ कि आप डिवाइड करके दिखाओ तो क्या आप इसे डिवाइड कर लोगे? एब्सोल्युटली बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा और ना, ना के बराबर इसकी डिवीजन हो पाएगी और हेंस आप इसे डिवाइड नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि इस एक्सप्रेशन का जो DENOMINATOR है वो एक ऐसी टर्म कंसिस्ट कर रहा है जिस पे स्क्वायर रूट है या तो रेडिकल साइन है। तो ऐसी टर्म्स को हमें रैशनलाइज करना चाहिए ताकि हम उन्हें सॉल्व कर सकें, क्योंकि ऐसी टर्म्स सॉल्व इस तरीके से नहीं हो सकती, इसलिए आपको इनको रैशनलाइज, इस DENOMINATOR को एक रैशनल नंबर बनाना पड़ेगा, इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा रैशनल नंबर में ताकि आप इसे रैशनलाइज कर सकें। इसलिए अब आपको पता चल गया कि कब आपको रैशनलाइज करना है। जब भी आप ऐसी कोई टर्म देखो जहां आप इसे ऐसे लिख के सॉल्व ना कर पाओ तो आपको उसे रैशनलाइज करना है। अगर मैं लिख दूं रूट टू अपॉन टू तो आप इसे रैशनलाइज कर सकते हो, मतलब आपको रैशनलाइज इसे करना चाहिए नहीं, इसे रैशनलाइज नहीं करना चाहिए क्योंकि मैं इसे साफ साफ लिख सकता हूँ one point four one four dot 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 और टू। हाँ, इसको मैं डिवाइड कर सकता हूँ, ये मेरे लिए डिवीजन इसकी ईजी है, बट इसकी डिवीजन मेरे लिए ईजी नहीं थी क्योंकि ये वाला जो नंबर है ये non terminating non repeating decimal expansion वाला नंबर है, तो मैं इसे तो डिवाइड कर सकता हूँ बट इसे नहीं कर सकता। इसका मतलब इसके लिए मुझे rationalisation की ज़रूरत है और इसके लिए नहीं। तो इन शॉर्ट ऐसा कोई एक्सप्रेशन जिसके DENOMINATOR में, जिसके DENOMINATOR में या तो कोई स्क्वायर रूट वाली टर्म हो या कोई रेडिकल साइन वाली टर्म हो, उसको हम करेंगे रैशनलाइज। इसमें DENOMINATOR में ऐसी कोई टर्म नहीं थी, इसलिए हम ऐसी कोई टर्म को इसमें रैशनलाइज नहीं करेंगे। अच्छा, अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो इसी के रिगार्डिंग, अ, सबके दिमाग में आना चाहिए वो ये है क्वेश्चन नंबर थ्री कि why do we rationalise, why do we rationalise the denominator of an expression, why do we rationalize the denominator of an expression. अब हम, अ, ऐसे किसी एक्सप्रेशन का DENOMINATOR रैशनलाइज क्यों करते हैं, तो इसका आंसर मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया है। हम इसलिए करते हैं क्योंकि हम ऐसे में उसको सॉल्व नहीं कर सकते, ताकि हमारी सॉल्विंग इजी हो, इसलिए हम करते हैं। सो,
इसमें मैं आंसर में लिखना चाहूँगा कि we rationalise the denominator, we rationalise the denominator of an expression, of an expression just because, just because, सिर्फ और सिर्फ इसलिए, because without rationalization it cannot be solved, it cannot be simplified. बिना rationalisation के उसको हम सॉल्व नहीं कर सकते, it can not be simplified. और यही सेम ऊपर वाले एग्जाम्पल्स हैं इसके, वन अपॉन रूट टू करके दिखाओ भाई सिंप्लीफाइड, कौन करेगा छोटे से छोटे टाइम में इसको सिंप्लीफाई, एग्जाम में आ गया तो। बट rationalisation के प्रोसेस से मैं इसे दो मिनट से कम के टाइम में, अ, सॉल्व कर दूंगा, सिंप्लीफाई कर दूंगा। तो इसलिए हम जो है we rationalise the denominator of an expression.
At last इसमें आपको यही एक लास्ट बात जाननी है, क्वेश्चन rationalisation के बारे में आपको पता लग गया कि rationalisation का क्या मतलब है, कब हमें रैशनलाइज करना चाहिए और हम रैशनलाइज क्यों करते हैं। तो इन सब बातों को जानने के बाद अब लास्ट में हमारे पास क्वेश्चन आता है, define the process of rationalising the denominator. Define the process of rationalising the denominator. अब आप सबको लग रहा होगा कि ये क्या सर maths में ऐसे डिफाइनिंग वाली बातें करा रहे हैं। ये मैं सिर्फ इसीलिए करा रहा हूँ ताकि आपको समझ आ सके और आप rationalisation को क्रैम ना करो। बहुत बच्चे क्रैम कर लेते हैं, उसके बाद एग्ज़ाम में क्रैम क्रैम के चक्कर में भूल जाते हैं कि हम एक्चुअली में वो करते ही क्यों हैं। कोई ऐसा टेढ़ा क्वेश्चन आ गया और हेंस उनसे वो सॉल्व नहीं हो पाता। तो define the process of rationalising the denominator, इसका मतलब यही है the process
Process of conversion, the process of conversion of an expression, of an expression containing the denominator, containing an irrational term in denominator, sorry, an irrational term in denominator, denominator into an equivalent, into an equivalent rational number, equivalent rational number. It is called as the process of rationalizing the denominator.
जब भी हम ऐसे denominator में प्रेजेंट एक इरेशनल टाइप नंबर को कन्वर्ट करते हैं एक इक्विवेलेंट रैशनल नंबर में, this process is known as rationalising the denominator. तो अब फाइनली थ्योरी ख़त्म हुई rationalisation के ऊपर और अब हमें फाइंड करना है कि कैसे हमें डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करना होता है। तो इसी के साथ अब हम शुरू करते हैं कुछ, अ, बातों पे, दो ट-, दो टाइप के केसेस पे कि हमें किस तरीके से जो है, अ, रैशनलाइज करना होता है डिनोमिनेटर को। तो सबसे पहले हम केस वन लेते हैं जो कि है बेसिक सा केस, और केस टू में हम, अ, और बाकी बचे सारे केसेस को ले लेंगे।
तो केस वन में कुछ ऐसे हैं एग्जाम्पल्स लेते हैं, जैसे one upon under root a, उसके बाद है minus one upon under root a, उसके बाद है b upon under root a, फिर a upon under root a, फिर बी अपॉन कुछ भी सी अंडर रूट ए, फिर under root b upon under root a. Then we have under root b plus 1 upon under root a, under root b plus under root c upon under root a and c under root b upon under root a. तो ऐसे टाइप्स के बहुत सारे केसेस हो सकते हैं, ये मैंने सिर्फ कुछ ही लिखे हैं।
इन केसेस में आप एक कॉमन चीज़ नोट करोगे, वो ये है कि DENOMINATOR में सिर्फ एक ही इरेशनल नंबर है, वो है अंडर रूट ए। हर केस में आप देख लो सिर्फ एक ही टर्म है और DENOMINATOR में कोई भी अरिथमेटिक ऑपरेटर यूज़ नहीं हुआ। DENOMINATOR में ना ही कहीं प्लस यूज़ हुआ है, ना ही माइनस, या ना ही मल्टीप्लिकेशन, ना ही डिवाइड। DENOMINATOR में सिर्फ एक ही टर्म है और वो एक ही टर्म जो है वो पूरी की पूरी इरेशनल है। तो जब ऐसा कोई केस आए कि DENOMINATOR में एक ही टर्म हो, प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन, अ, डिवाइड जो हो वो मिसिंग हो, तो आपको जो टर्म, जो टर्म इरेशनल है उसी से ऊपर नीचे न्यूमरेटर और DENOMINATOR में मल्टीप्लाई कर देना होता है। ये इसे हम कह देते हैं rationalisation. फिर से बता रहा हूँ क्या करना होता है, multiply numerator and denominator, multiply numerator and denominator with under root a. इस केस में वो irrational number under root a है और हेंस हम यहाँ पे अंडर रूट ए जो है वो, अ, उससे न्यूमरेटर और DENOMINATOR को मल्टीप्लाई कर देंगे। क्या बात का ध्यान रखना है, सिर्फ ये बात का ध्यान रखना है कि नीचे वाली टर्म में अगर एक ही टर्म हो जो कि अंडर रूट में हो और प्लस माइनस जैसे साइन यूज़ ना हो, मल्टीप्लाई डिवाइड को कैंसिल कर देते हैं, मल्टीप्लाई डिवाइड यूज़ हो भी जाए तो भी हो जाता है, बट प्लस माइनस अगर यूज़ हो जाए तो ये वाला नहीं होगा case. So multiply numerator and denominator with under root a और उसके बाद सॉल्व करना है लॉ, लॉज ऑफ रेडिकल्स से। जिसको लॉज ऑफ रेडिकल्स आते हैं वेल एंड गुड, जिसको नहीं आते वो बिना उनके भी सॉल्व कर लेगा। एग्जाम्पल में देखते हैं कि मैं एक्चुअली कहना क्या चाह रहा था। सो, एक क्वेश्चन ले लेते हैं, उसमें क्वेश्चन ये है कि you are suppose to rationalise, you are suppose to rationalise, let us take first part to be as 3 upon under root 5 and second part as under root 2 plus under root 5 by under root 3. तो इस केस, इन दोनों केसेस में आप देख रहे हो कि DENOMINATOR में एक ही टर्म है, प्लस माइनस का साइन DENOMINATOR में नहीं है और साथ ही साथ जो टर्म प्रेजेंट है वो इरेशनल है। तो क्या करना है, जो टर्म नीचे प्रेजेंट है उसी को ऊपर नीचे न्यूमरेटर और DENOMINATOR में मल्टीप्लाई कर देना है। तो फर्स्ट केस देखते हैं, Three upon under root five. तो अंडर रूट फाइव को ही ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे न्यूमरेटर और DENOMINATOR में। तो क्या आंसर आएगा? ऊपर तो आएगा थ्री अंडर रूट फाइव और नीचे under root five into under root five is five. ये बहुत केसेस में हमने किया हुआ है, सो दिस इज योर आंसर। अब जो नीचे वाला टर्म है वो क्या आ गया है? रैशनल। मतलब हमने नीचे वाले DENOMINATOR को जो इरेशनल था उसे एक इक्विवेलेंट टर्म में बदल दिया है जो कि है रैशनल, और हेंस हमने rationalisation कर दी। यही होती है rationalisation. Let us see the second question. Second question में भी यही है, नीचे एक ही टर्म है, प्लस माइनस का साइन नहीं है, और जो टर्म है वो इरेशनल है। तो नीचे प्रेजेंट टर्म को न्यूमरेटर और DENOMINATOR में मल्टीप्लाई कर देना है। अब इसको कैसे मल्टीप्लाई करोगे? पहले रूट टू को रूट थ्री से, फिर रूट फाइव को रूट थ्री से, और नीचे क्या आ जाएगा? थ्री। तो ऊपर क्या आएगा? Under root six plus under root fifteen upon three. अब ये कैसे आया अंडर रूट सिक्स? आपने ये वाला पढ़ा है ना, law of, law of radical, under root A B is equal to under root A into under root B. ये तो कॉमन लॉ है, ऑलमोस्ट सबको याद होता है, जिसको बाकी लॉज ना याद हों उसको ये लॉ तो याद होना ही चाहिए। तो वैसे ही यहाँ पे under root two into under root three था, उन दोनों को मल्टीप्लाई करके सिक्स लिख दिया, और फाइव थ्री था तो उन दोनों को मल्टीप्लाई करके फिफ्टीन लिख दिया, और हेंस ये हमारा आंसर आ गया। और अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो DENOMINATOR है वो एक रैशनल नंबर आ चुका है। जो DENOMINATOR है वो एक रैशनल नंबर आ चुका है, और हेंस हमने एक इरेशनल नंबर वाले DENOMINATOR को रैशनल में बदल दिया, तो इसे हम कहेंगे rationalisingthedenominator. हमने DENOMINATOR को रैशनलाइज कर दिया। तो इन शॉर्ट मैं
ये बात लिख सकता हूँ हिंदी में, आपको समझ में आए कि जो इरेशनल, जो इरेशनल नंबर DENOMINATOR में है, जो इरेशनल नंबर DENOMINATOR में है, में है, उसे ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, उसे ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो। तो क्या लिखा है मैंने कि जो इरेशनल DENOMINATOR में है उसे ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो और हेंस आपका काम एकदम ईजी हो जाएगा।
तो ये तो उन केसेस के लिए हमने पढ़ा जहाँ पे एक ही टर्म है और प्लस माइनस का साइन DENOMINATOR में नहीं है। अब बाकी केसेस सारे हम ऐसे ले लेते हैं जहाँ पे एक से ज़्यादा टर्म हो और ऑब्वियसली उनके बीच में कुछ मल्टीप्लिकेशन का या कुछ सब्सट्रैक्शन का, सब्ट्रैक्शन का, sorry I am very sorry, subtraction का जो है वो साइन हो। Let us take case two. इस केस में कैसे से नंबर्स आएंगे? For example one upon a plus root b, plus का साइन आ गया, फिर सी कोई और number plus a plus root b, फिर a upon two root b plus c, ऐसे करते करते एटसेट्रा बहुत सारे टर्म्स, जहाँ पे मतलब इन शॉर्ट कहने का मतलब ये है कि नीचे दो टर्म्स हैं, या तो प्लस का साइन है नीचे या माइनस का साइन है। अब इसमें आपको क्या करना होता है, इसमें आपको मैं हिंदी में लिख देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। जो नीचे वाली टर्म है, जो नीचे वाली टर्म है उसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, सेम पिछले वाली की तरह उसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, बट इसमें एक चीज़ और ऐड करनी है, हम मल्टीप्लाई कर दो प्लस साइन ऑपोजिट कर दो, प्लस साइन ऑपोजिट कर दो, फिर मल्टीप्लाई करो। इसके भी एग्जाम्पल लेके बताऊंगा कि क्या कहने का मतलब है। जैसे यहाँ पे a प्लस रूट बी है तो a प्लस रूट बी को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे नहीं, साइन ऑपोजिट करके। यहाँ पे प्लस है तो a माइनस अंडर रूट बी को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे a माइनस अंडर रूट बी को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे two under root b minus c को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे। Let's, uh, see an example. For example we are suppose to rationalise, uh, rationalise, rationalise 1 upon three plus root two, ये फर्स्ट केस ले लेते हैं, और सेकंड केस ले लेते हैं six minus four under root two upon six plus four under root two. अब इसमें बच्चे गलती क्या करते हैं मैं ये बताता हूँ। गलती, गलती बता रहा हूँ पहले, फिर सॉल्व करूँगा। गलती ये है one upon three plus under root two है, बस यही पहली पहली लाइन देखी, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, ये सॉल्व कर दिया, और हेंस ये आपका हो जाएगा एब्सोल्युटली रॉन्ग। करके देख लो इसे सॉल्व, आपका DENOMINATOR रैशनलाइज होगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि आपने ये जो साइन है इन्हें चेंज तो किया ही नहीं, जबकि मैंने यहाँ पे साफ-साफ लिखा है कि सेम ऊपर नीचे वाली टर्म को आपने मल्टीप्लाई करना है, बट क्या करना है साथ में उनका जो साइन है उसको ऑपोजिट कर देना है, जो साइन है उसे ऑपोजिट कर देना है। सो हम अब करते हैं इसको सॉल्व। फर्स्ट वाले पार्ट को सॉल्व, वो है one upon three plus under root two. अब साइन चेंज करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं, यानी three minus under root two ऊपर नीचे मल्टीप्लाई। इस टर्म को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो यही आएगा। यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे लॉ ऑफ रेडिकल लग रहा है, दिख रहा है, a plus under root b, a minus under root b. कौन सा रेडिकल लग रहा है? लॉ ऑफ रेडिकल लग रहा है, a plus under root b, a minus under root b किसके बराबर होता है ये, ए स्क्वायर माइनस बी के। तो ए स्क्वायर यानी नाइन माइनस बी यानी two, we get three minus under root two upon seven. अच्छा, अब जिन लोगों को लॉ ऑफ रेडिकल नहीं आता था ये वाला, वो कैसे करते? वो सेम ऐसे लिखते, one upon three plus under root two into three minus under root two upon three minus under root two. ऊपर का three minus under root two तो वैसे ही आता है वन से मल्टीप्लाई करके। अब यहाँ पे एक आइडेंटिटी लग रही है, कौन सी, a plus b ए माइनस बी ए हमने क्लास एट्थ में करी थी। ये तो उनके लिए है जिनको लॉज ऑफ रेडिकल्स आते हैं। ये है उनके लिए सेकंड वाला मेथड जिनको लॉज ऑफ रेडिकल्स नहीं आते, तो उनको एट्थ क्लास में आइडेंटिटी आती होगी A plus B A minus B is equals to A square minus B square. तो यहाँ पे ए क्या है थ्री, थ्री का स्क्वायर माइनस बी क्या है पूरा अंडर रूट टू, तो क्या आएगा three minus under root two, three का स्क्वायर नाइन, अंडर रूट टू का स्क्वायर टू, सेम बात बन गई, आंसर आ गया three minus under root two upon seven. इस तरीके से जिसको, अ, लॉज ऑफ रेडिकल्स आते हैं उनको पता होगा यहाँ पे ए बी क्या था। ए है ये थ्री, बी है अंडर रूट के अंदर वाला, अंडर रूट के अंदर वाला बी यानी टू, तो मैंने यहाँ पे टू लिखा। जिनको नहीं आता वो आइडेंटिटीज़ लगाएं, क्लास एट्थ में सीखी हुई एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस चैप्टर में, फैक्टराइजेशन चैप्टर में। अच्छा, अब ये सेकंड वाला करते हैं, उसके बाद मैं आपको दो क्वेश्चन होमवर्क दूंगा, आप खुद उसे ट्राई करके कमेंट सेक्शन में उसका आंसर देना, फिर देखते हैं किस किस को rationalisation आया, नहीं तो फ्यूचर वीडियोस में हम इसके ऊपर क्वेश्चन करने वाले हैं। तो एक बार लास्ट क्वेश्चन देखते हैं इसका, जो इस वीडियो का लास्ट rationalisation का क्वेश्चन है। यही था rationalisation, बस ये दो केस। पहले वाले केस में पता है क्या करना है, वही सेम टर्म को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देना है। दूसरे वाले केस में जहाँ पे प्लस माइनस साइन आ जाते हैं DENOMINATOR में, तो उन साइन को ऑपोजिट करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देना है। तो इस वाले केस में समझते हैं एक बारी, लास्ट में six minus four under root two upon six plus four under root two. अब देखो इसमें क्या करना है, ये थोड़ा अच्छा वाला क्वेश्चन आ गया। Six minus four under root two upon six plus four under root two. मैंने क्या कहा है, नीचे वाले टर्म को ऊपर मल्टीप्लाई करना है, बट उसके जो साइन है उसे चेंज कर देना है। Six minus four under root two. अब अच्छा, अब ये क्या बन गया, ये तो बन गया six minus four under root two का होल स्क्वायर। स्क्वायर का क्या मतलब होता है, एक नंबर को उसके खुद के साथ मल्टीप्लाई कर दो तो उसका स्क्वायर बन जाता है। एक नंबर को उसके खुद के साथ मैंने मल्टीप्लाई कर दिया तो उसका स्क्वायर बन गया। और नीचे क्या आया, नीचे आया six plus four under root two into six minus four under root two. अब ये तो समझ में आ जाएगा। अब दो तरीके फिर से हैं। पहला तरीका उनके लिए जिनको लॉज ऑफ रेडिकल्स आते हैं, दूसरा तरीका उनके लिए जिनको लॉज ऑफ रेडिकल्स नहीं आते। तो पहले लॉज ऑफ रेडिकल्स वाला देख लेते हैं किससे आता है। एक लॉ है लॉ ऑफ रेडिकल जो मैंने अपने, अ, सेशन में कराए हुए हैं पूरा, अ, मतलब आई वीडियो लेक्चर्स में, सॉरी बहुत ज़्यादा यू नो टंग स्लिप हो रही है, सॉरी। तो वो है A minus under root B का होल स्क्वायर सॉरी वो था under root A minus under root B का whole square. I am very sorry, वो ये वाला था। और वो क्या था? Under root A minus under root B का होल स्क्वायर, वो था A minus two under root A B minus B. अब आपको लगता है ये वाला लॉ कहीं पे भी लग रहा है? कुछ बच्चे यहाँ पे ये वाला लॉ लगा देते हैं और एब्सोल्युटली उनका रॉन्ग हो जाता है क्वेश्चन, एब्सोल्युटली रॉन्ग। तो ये लॉ मैं अब दोबारा बता रहा हूँ नहीं यूज़ होगा, ये लॉ नहीं यूज़ होगा क्योंकि यहाँ पे ए जो है आपका अंडर रूट में नहीं है। तो यहाँ पे बेशक मैं आपको बता देना चाहूँ कि कोई भी लॉ यूज़ नहीं होगा, लॉ जो है वो DENOMINATOR में यूज़ होने वाला है और वो है a plus under root b into a minus under root b is a square minus b. What? It's a square minus b. क्या ये लॉ लग रहा है उसमें? क्या ये लॉ लग रहा है उसमें? एब्सोल्युटली रॉन्ग, ये लॉ भी नहीं लग रहा। जिन बच्चों को पूरा कॉन्फिडेंस था, मैंने जब कहा कि ये लॉ लगेगा, उनका कॉन्फिडेंस एकदम ज़ीरो कर लो, क्योंकि आपसे एक्चुअली में ये लॉ नहीं लगेगा। क्यों? देखो ए के साथ तो सिक्स में मैच हो गया, पर क्या अंडर रूट बी में यहाँ पे फोर भी बाहर है, पर यहाँ पे तो कुछ है ही नहीं बाहर, क्या करें भैया हम इसका? तो in short laws of radicals इसमें, अ, थोड़ा डिफिकल्ट होगा लगने के लिए, जो कि आपके सिलेबस से थोड़ा बाहर हो जाएगा। एंड I don't want कि आप इतनी कंफ्यूज हो इस छोटी सी बात को लेके, इसलिए आप सभी को दूसरे तरीके से इसको सॉल्व करना होगा। वो क्या है? आइडेंटिटीज़ वाला तरीका। ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है? A square plus B square minus two A B. A plus B into A minus B किसके बराबर होता है? A square minus B square. ये दो आइडेंटिटी लगेंगी। ये वाली आइडेंटिटी लगेगी न्यूमरेटर में और ये वाली आइडेंटिटी लगेगी DENOMINATOR में। आप ज़रूर लिख दें कि by using this and this. अच्छा, न्यूमरेटर में लगाओ ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो क्या होगा? ए स्क्वायर प्लस ये बी पूरा है, B square minus two A B. I hope it's correct. Second, A square minus B square, A square minus B square, correct. जिसको नहीं समझ में आया दोबारा देखें कैसे है आया ये। देखो A square plus B square minus two A B, A square, A ये है ए का स्क्वायर, बी का square minus two A B, नीचे A plus B A minus B, तो A square minus B square. Okay, अब इसे सॉल्व करना आना चाहिए। क्या? सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, फोर अंडर रूट टू का स्क्वायर क्या होगा? फोर अंडर रूट टू का पहले फोर का स्क्वायर करेंगे वो होगा सिक्सटीन, फिर अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे वो होगा टू। दोबारा बताऊं, पहले पूरी कॉमन टर्म का स्क्वायर करना है ना, तो पहले फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फिर अंडर रूट टू का स्क्वायर टू, बीच में कौन सा साइन है? मल्टीप्लिकेशन का। चलो वेल एंड गुड, समझ में आ गया। नेक्स्ट, टू को सिक्स से मल्टीप्लाई किया ट्वेल्व, ट्वेल्व को फोर से मल्टीप्लाई किया forty eight, so you will get forty eight root two. Two को सिक्स से मल्टीप्लाई किया ट्वेल्व, ट्वेल्व को फोर से मल्टीप्लाई किया फोर्टी एट, रूट टू वैसे ही मल्टीप्लाई में बच गया। नेक्स्ट, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स माइनस, अब ये सेम है स्क्वायर, यानी sixteen into two. Okay, next, तो ऐसे क्वेश्चंस आने वाले हैं और आ सकते हैं। ऑल्दो आपकी NCERT में इतने टफ क्वेश्चंस जो हैं वो नहीं प्रेजेंट हैं, ये थोड़ा सा डिफरेंट, uh, हाई लेवल का क्वेश्चन है जहाँ पे लॉ ऑफ रेडिकल्स एब्सोल्युटली जो है अप्लाई नहीं हो रहा है। सो सिक्सटीन टू ज़ा, what is sixteen to ज़ा? It's thirty two. Yes, it's absolutely thirty two minus forty eight under root two, and hence we here go sixty thirty six minus thirty two. Are we going good? Yes. So इसको क्या आएगा? Sixty eight minus forty eight root two upon four. अब दिख रहा है आपको? अब सिंप्लीफाई करना है इसको आपको, तो ऊपर से आपको लग रहा है फोर कॉमन आ सकता है, फोर कॉमन आ सकता है ऊपर वाली टर्म में से, क्या आपको लग रहा है? तो अब ऊपर वाली टर्म में से हमें टू कॉमन ले लेते हैं, फोर तो कॉमन नहीं आ रहा, टू कॉमन लेना आता है ना, एट्थ क्लास में सीखा है कॉमन कैसे लेते हैं, वैसे टू कॉमन लेके देखते हैं इसमें। तो टू कॉमन लिया मैंने, इसमें से टू कॉमन लिया तो क्या बच गया थर्टी फोर, इसमें से टू कॉमन लिया तो क्या बच गया ट्वेंटी फोर अंडर रूट टू, नीचे क्या आ गया फोर, नीचे क्या आ गया फोर, तो टू टू ज़ा फोर। सब हमारे पास क्या आया thirty four minus twenty four under root two upon two. देखो क्या किया है मैंने, मैंने इस पूरी टर्म में से टू कॉमन ले लिया, यहाँ पे से टू निकाला बाहर तो क्या बचा थर्टी फोर, डिवाइड कर देंगे ना, कॉमन लेना आता होगा। यहाँ से टू निकाला तो इसको टू से डिवाइड कर दिया ट्वेंटी फोर रूट टू। अब जो टू बाहर आया उसको इसके साथ काट दिया। अब दोबारा मेरे पास टू जो है वो कॉमन आ रहा है इसमें, तो टू कॉमन लिया तो यहाँ पे बचा सेवनटीन और यहाँ बचा ट्वेल्व अंडर रूट टू और नीचे बच गया टू। जब कॉमन लेते हैं तो जो नंबर कॉमन लेते हैं उसको जो जिसमें से कॉमन ले लें डिवाइड कर देते हैं। थर्टी फोर में से टू डिवाइड किया, थर्टी फोर को टू से डिवाइड किया सेवनटीन, ट्वेंटी फोर को टू से डिवाइड किया ट्वेल्व, टू बाहर। अब ये टू और टू बाहर जो है वो कैंसिल हो गए, हमारा आंसर आ गया है seventeen minus twelve under root two by one. One जो है वो एक रैशनल नंबर आया है, और इसे चाहो तो आप सीधा लिख सकते हो कि seventeen minus twelve under root two answer. And hence हमने जो DENOMINATOR पहले इसका ऐसे था उसको इतना ज़्यादा कैलकुलेशन करने के बाद सिंपल इतना बना दिया वन।
एंड हेंस हमने DENOMINATOR को इन शॉर्ट रैशनलाइज कर दिया। So this was all about rationalisation. इस lecture में बस इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर्स में हम एग्जाम्पल्स 17, 18, 19 एंड 20 करेंगे जो कि rationalisation के ऊपर ही हैं और आपको rationalisation और ज़्यादा समझ में आ जाएगी। ऑल्दो ये क्वेश्चन जो अभी हमने किया ये थोड़ा डिफ़िकल्ट वन था, ऐसा क्वेश्चन बहुत ही रेयर चांस है आपके पूछने में, आपको पूछने में, I am very sorry. तो इसको अगर ये ना भी आया तो दोबारा कोशिश करना कि ये आ जाए, वरना ना आया तो इतना ज़्यादा इसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करके अपने जो है बाकी जो किया धरा है उसको ख़राब मत कर लेना। So that's all we have for us today. पढ़ाई करते रहें और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप मेरे लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स जल्द से जल्द देख सकें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, समझ में आई कि हमने इसमें क्या पढ़ा, एक्चुअली में फील आया rationalise, uh, rationalisation of the denominator वाले प्रोसेस का, और आपको पता लगा कि दो केसेस में किस तरीके से rationalisation करना होता है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स, क्लासमेट्स के बीच में शेयर करें। और अगर आपको कोई डाउट है इस वीडियो के रिगार्डिंग तो उसे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर पूछें, मैं आपका डाउट ज़रूर से ज़रूर क्लियर करने वाला हूँ। एक बार आपको दोबारा से याद दिला दूं तो इस lecture के जो PDF नोट्स हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप वहां पे जाएं और PDF नोट्स को डाउनलोड करके उन्हें यूटिलाइज़ करें। ये आपका बहुत जो टाइम है वो कंज्यूम होने से बचाते हैं, वेस्ट होने से बचाते हैं। अगर आपको कोई चीज़ इस lecture की नहीं समझ में आई तो आप इस lecture को बिना, अ, मतलब आई मीन दोबारा देखने की बजाय सीधा उसके नोट्स खोल के पढ़ लो तो आपको वो समझ में आ जाएगा। सो इससे जो है टाइम आपका, अ, सेव होगा। So that's all we have for us today. Thank you and have a very nice day ahead.